हेलो फ्रेंड, क्या आपके भी पेट में या रीढ़ की हड्डी में, सीने में या पैरों में जगह जगह अचानक से दर्द होने लग जाता है या पेट फूलने लग जाता है, पेट एकदम से भारीपन लगता है पेट में, तो उसके लिए आज हम बनाएंगे एक home remedy. तो आज की home remedy है पेट के गैस के लिए। अगर आपके पेट में गैस बनती है, खाना हजम नहीं होता है, पेट एकदम से ही फूलने लग जाता है, तो इन सभी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद नुस्खा है ये दोस्तों। इस रेमेडी को पीते ही आपको कम से कम 10 से 15 मिनट में ही इतनी तेज़ी से आराम मिलने लगेगा और इस रेमेडी को लेने से कोई भी आपको साइड इफ़ेक्ट नहीं होने वाला है और आप इसे निश्चिंत होकर लीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो इस रेमेडी को बनाने के लिए मैंने एक पैन गैस पर रखा है, तो उसमें डालेंगे हम एक गिलास पानी। पानी मैंने सिंपल जो पीने वाला नॉर्मल पानी होता है वही लिया है। और अब हम मिला देंगे इसमें एक चम्मच सौंफ। इसमें आपको मात्रा का ध्यान रखना है, एक गिलास पानी में आपको एक चम्मच सौंफ मिला देना है, तो एक ही चम्मच आपको डालना है अजवाइन। और अब हम डालेंगे इसमें एक ही चम्मच अदरक का रस। ये सभी तीनों चीज़ों को आपको अच्छे से मिला देना है। अदरक का रस मैंने इसमें मिला दिया है। तो अभी हमको करना है इंतज़ार, क्योंकि अभी इस पानी में आएगा एक खौल। बहुत ज़्यादा नहीं खौलाना है इसको, क्योंकि बहुत ज़्यादा गैस पर अगर रखे रहोगे इस पानी को तो इसमें जो भी पोषक तत्व हैं वो सभी ख़त्म हो जाएंगे। तो बस आपको एक खौल आने पर इसको बंद कर देना है। गैस का फ्लेम मैंने कर दिया है बंद और पानी मेरा खौल गया है, सभी चीज़ें पानी में। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी एक चुटकी हींग। हींग की मात्रा आप देख सकते हैं कितनी हींग ली है मैंने। हींग को भी अच्छे से मिला देंगे। अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा काला नमक। बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है ये रेमेडी, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए जिसको भी ये सभी प्रॉब्लम है, क्योंकि मैं खुद इसको लेती हूँ इसीलिए आपके साथ शेयर की है। तो अब इसको छान लेंगे एक गिलास में और home remedy मेरी बनकर हो गई है तैयार। तो अब मैं आपको आगे बताऊंगी आपको कितनी मात्रा में इसको लेना है और कब कब पीना है। तो इतना पानी आपको एक बार में पूरा नहीं पीना है, कम से कम दो बार में आपको पीजिए। एक खाना खाने के एक घंटे पहले पीजिए और शाम को भी इसको पी लीजिए बचे हुए पानी को। जब भी आपके पेट में गैस बनती है, पेट एकदम से भारीपन होता है, पेट में फूलने लगता है या रीढ़ की हड्डी या पेट में या सीने में कहीं भी दर्द या जलन होता है, तो इस टाइम इसको पीजिए, बहुत ही जल्दी आराम मिलता है। और सौंफ और अजवाइन के बीजों को भी आप चबा चबा कर खाइए, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और इस पानी को पीने में क्या-क्या फ़ायदा होता है और किस-किस जगह फ़ायदा करता है, तो वो भी आपको हम बताएंगे। सबसे पहले तो आपको जो नींद की समस्या है, कई लोगों को ना नींद नहीं आती है, तो वो समस्या भी इस पानी को पीने से दूर होती है। और आपके पेट में जो गैस बनने के कारण जगह-जगह पेट में, कहीं पीठ में या रीढ़ की हड्डी में, सीने में जो जलन होती है, जो दर्द होता है, उसके लिए तो है ही फ़ायदेमंद। साथ ही साथ ये आपके कोलेस्ट्रॉल को भी कंट्रोल करता है, आपकी इम्यूनिटी पावर को भी मजबूत करता है और स्किन पर भी बहुत ज़्यादा ग्लो आता है इस रेमेडी से। और वज़न कम करने में तो बहुत ज़्यादा सहायक है ये, डिप्रेशन के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। वीडियो पसंद आया तो एक लाइक एंड एक सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you for watching.